क्या कहूं दोस्तों, निःशब्द हूं। अभी पिछले ही साल यानी कि जून 2020 को हम सबका बड़ा ही प्यारा सा साथी और एक जिंदा दिल, खुश दिल और बड़ा ही टैलेंटेड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत हम सबको छोड़ करके चला गया था। और एक साल बाद 2 सितंबर 2021 को ठीक इसी प्रकार का जिंदा दिल, खुश दिल और बड़ा ही टैलेंटेड एक्टर, जिसको भी बहुत नाम कमाना था, बहुत काम करना था और अपने प्रशंसकों के दिल पर राज करना था, sidharth shukla हमेशा के लिए हम सबको अलविदा कह करके परमात्मा में विलीन हो गए। अगर आगामी प्रोजेक्ट्स की बात की जाए तो ढेरों वेब सीरीज, OTT projects और म्यूजिक वीडियोस sidharth shukla के हाथ में थे। sidharth shukla ने ऐसे समय पर माया नगरी और अपने प्रशंसकों को अलविदा कहा जब वह अपने करियर के पीक पर थे। हाँ, यह ईश्वर के द्वारा किया गया अन्याय ही तो है, ना कि सिर्फ उनकी मां के साथ, प्रेमिका के साथ और लाखों करोड़ों प्रशंसकों के साथ, बल्कि उन फिल्म जगत से जुड़े हुए रचनाकारों के साथ भी जो कि sidharth shukla को भी और बेहतर करते हुए देखना चाहते थे और उनके करियर का बेस्ट निकलवाना चाहते थे। खैर, sidharth shukla और सुशांत सिंह राजपूत के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त करता हूं और ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आगे ऐसे दिन मत दिखाना और ऐसे जिंदा दिल, खुश दिल और टैलेंटेड एक्टर्स को लंबी आयु प्रदान करो ईश्वर, ऐसे दिन मत दिखाओ। दोस्तों, रह रहकर एक संदेह मेरे हृदय में उठता है। हो सकता है कि मेरा संदेह गलत भी हो, परंतु क्या कहूं, मुझसे रहा नहीं जा रहा है बिना कहे। चाहे परवीन बॉबी हो, श्रीदेवी हो, दिव्या भारती हो, सुशांत सिंह राजपूत हो या फिर हाल फिलहाल sidharth shukla का केस, यह Cooper hospital का क्या कनेक्शन है यह समझ में नहीं आ रहा है मुझे। क्या मुंबई में Cooper hospital के अतिरिक्त तो कोई अच्छे हॉस्पिटल नहीं है? जितनी भी सेलिब्रिटीज या अन्य लोगों की संदेहास्पद एवं असामयिक मृत्यु होती है, उनका ऑटोप्सी एवं पोस्टमार्टम इसी यानी कि Cooper hospital में क्यों होता है, आज तक मुझे समझ में नहीं आया। इतनी सारी संदेहास्पद मृत्यु हुई और सबका पोस्टमार्टम इस हॉस्पिटल में हुआ, Cooper hospital में, परंतु किसी में भी आज तक संदेह का एक बिंदु भी नहीं निकला। यह कैसे संभव है? सारी की सारी संदेहास्पद मृत्यु के केस में उनकी ऑटोप्सी रिपोर्ट में सामान्य मृत्यु ही सामने आती है। कभी किसी केस में संदेह भी तो जताएं। खैर, sidharth shukla को मां भगवती अपने चरणों में स्थान दे और मुक्ति प्रदान करे। sidharth shukla अमर रहें और अच्छे संस्मरण के रूप में, एक सीख के रूप में समाज के हर युवा के अंतर्मन में जीवित रहें। इन्हीं आशाओं के साथ धन्यवाद।